Welcome to the Prayagraj institute daily current affair की सीरीज में आज हम लोग बात करेंगे 2 और 3 सितंबर के करंट अफेयर के एमसीक्यू क्वेश्चंस के बारे में। हमारे सामने जो पहला प्रश्न है कि विश्व नारियल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो विश्व नारियल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, यह हमारा पहला प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर है 2 सितंबर। 2 सितंबर को हर साल विश्व नारियल दिवस मनाते हैं। तो हर वर्ष 2 सितंबर को दुनिया भर में वर्ल्ड कोकोनट डे मतलब कि विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है और प्रतिवर्ष 2 सितंबर को नारियल उत्पादक देशों के अंतर सरकारी संगठन, ठीक, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का अंतर्राष्ट्रीय नारियल समुदाय की स्थापना को चिन्हित करने के लिए विश्व नारियल दिवस को मनाया जाता है। अगला प्रश्न, भारत का पहला सौर mission, solar mission Aditya L one सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। कब किया गया? यह 2 सितंबर 2023 को। तो भारत का पहला सौर मिशन आदित्य एल वन को प्रातः ग्यारह बज के पचास मिनट आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से rocket P S L V C fifty seven की सहायता से लॉन्च किया गया। तो भारत का पहला सौर मिशन आदित्य एल वन का सफलतापूर्वक लॉन्च 2 सितंबर 2023 को ग्यारह बज के पचास मिनट पर आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से rocket P S L V C fifty seven की सहायता से किया गया। एक राष्ट्र एक चुनाव, ये काफी हाईलाइट है ये न्यूज, ठीक, इसको ध्यान से देखिए। एक राष्ट्र एक चुनाव की जांच के लिए इनमें से किसकी अध्यक्षता में 8 सदस्य, कितने मेंबर? आठ, आठ सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया। तो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के अध्यक्षता में, तो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक राष्ट्र एक चुनाव की जांच के लिए 8 सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है और इसमें जो मेंबर हैं गृह मंत्री अमित शाह, अधीर रंजन चौधरी, गुलाम नबी आजाद, एन के सिंह, संविधान के जानकार सुभाष कश्यप, सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हरीश साल्वे और संजय कोठारी अन्य सदस्य होंगे। इनमें से कौन भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान एफ टी I I, ठीक है, तो एफ टी I जो है वो पुणे में है, के नए अध्यक्ष के रूप में नामित हुए हैं? तो ये हैं आर माधवन। आर माधवन को एफ टी I I का अध्यक्ष नामांकित किया गया है। तो अभिनेता आर माधवन भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान एफ टी I I Pune के नए अध्यक्ष के रूप में नामित हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली भारतीय हाल ही में कौन बनी है? तो ये है एकता कपूर, ठीक, ऑप्शन नंबर सी। तो एकता कपूर को 2023 में न्यूयॉर्क में इक्यानवे इंटरनेशनल एमी अवार्ड सेरेमनी में इंटरनेशनल एमी डायरेक्टरेट अवार्ड से नवाजा जाएगा। और आज international academy of television arts and sciences के प्रेसिडेंट और सीईओ ब्रूस एल पैसनर ने इसका ऐलान किया, ठीक है। तो एकता कपूर ये सम्मान हासिल करने वाली पहली भारतीय महिला होंगी।
अगला प्रश्न, हाल ही में किस भारतीय को रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसको जो है वेरी इंपॉर्टेंट में रखिए इस प्रश्न को, ठीक है। तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, तो वो भारतीय हैं आर रवि कन्नन, आर रवि कन्नन को। तो इस वर्ष जो है वो चार व्यक्तियों को रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है, जिनमें आर रवि कन्नन भारत से, कोरबी रक्षण बांग्लादेश के, लेमोस यूजेनिया तिमोर लेस्ते से और मरियम कोरोनेल फेरर फिलीपींस से शामिल हैं। सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट मतलब कि ये कैंसर विशेषज्ञ हैं, ठीक है। Surgical oncologist R Ravi Kannan Assam में कछार कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र के निदेशक के रूप में कार्यरत हैं। उन्हें जन केंद्रित और गरीब समर्थक स्वास्थ्य देखभाल के माध्यम से असम में कैंसर उपचार में क्रांति लाने का श्रेय दिया जाता है। इस राज्य सरकार की कन्या सुमंगला योजना की धनराशि दस हजार रुपए से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपए कर दिया गया है। तो ये है Uttar Pradesh, option number D. मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा किया गया और कन्या सुमंगला योजना के जरिए प्रदेश में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की बेटियों को जन्म से लेकर ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई के लिए आर्थिक सहायता दी जाती है। इस योजना के तहत एक परिवार को दो की दो बेटियां ही लाभ प्राप्त कर सकती हैं और इस योजना के माध्यम से राज्य में सोलह दशमलव दो चार लाख बेटियों को लाभान्वित किया जा रहा है। हाल ही में युद्धपोत महेंद्रगिरी को कहां लॉन्च किया गया? ये लॉन्च किया गया है मुंबई में। तो हाल ही में नौसेना युद्धपोत महेंद्रगिरी को मुंबई में लॉन्च किया गया और यह प्रोजेक्ट 17A फ्रिगेट श्रृंखला का सातवां और आखिरी स्टील्थ फ्रिगेट है। मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत नई दिल्ली में अमृत कलश यात्रा का शुभारंभ किसके द्वारा? तो गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किया गया। तो गृह मंत्री अमित शाह ने मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत अमृत कलश यात्रा का शुभारंभ किया। देश के गांव-गांव से कोने-कोने से पचहत्तर सौ कलशों में मिट्टी लेकर ये अमृत कलश यात्रा देश की राजधानी दिल्ली पहुंचेगी और ये यात्रा अपने देश, अपने साथ देश के अलग-अलग हिस्सों से पौधे लेकर भी आएगी और पचहत्तर सौ कलश में आई माटी और पौधों से मिलाकर फिर नेशनल वार मेमोरियल के समीप अमृत वाटिका का निर्माण किया जाएगा। डेनियल मैकगेही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर होंगी, वह किस देश की हैं? तो वह है कनाडा की, ऑप्शन नंबर बी। कनाडा की डेनियल मैकगेही किसी अंतर्राष्ट्रीय मैच में खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनेंगी और वह अगले महीने बांग्लादेश 2024 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए एक क्षेत्रीय क्वालिफाइंग टूर्नामेंट में टीम का प्रतिनिधित्व भी करेंगी। वित्त वर्ष 2023-24 की दूसरी तिमाही अप्रैल जून में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रही? 7.8 परसेंट, ऑप्शन नंबर सी। कृषि और सेवा क्षेत्र।
के बेहतर प्रदर्शन देश की आर्थिक वृद्धि दर जीडीपी चालू वित्त वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही अप्रैल जून में 7.8 प्रतिशत रही है और यह पिछली चार तिमाहियों में सबसे ऊंची वृद्धि दर है। इसके साथ ही भारत प्रमुख अर्थव्यवस्था में सबसे तेजी से वृद्धि करने वाला देश बना हुआ है। हाल ही में विश्व संस्कृत दिवस किस तिथि को मनाया गया? तो यह 31 अगस्त को। तो वर्ष 2023 में विश्व संस्कृति दिवस 31 अगस्त को मनाया गया और पहला विश्व संस्कृत दिवस वर्ष 1969 में मनाया गया था। विश्व संस्कृत दिवस प्रत्येक वर्ष सावन महीने की पूर्णिमा तिथि मतलब कि फुल मून को मनाया जाता है, पूर्णिमा को मनाया जाता है और यह एक प्रतिष्ठित संस्कृत विद्वान और व्याकरणविद पाणिनि की जयंती पर श्रद्धांजलि के रूप में मनाया जाता है और पाणिनि की पुस्तक का नाम अष्टाध्यायी। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? तो यह एक सितंबर एक सितंबर से सात सितंबर तक मनाया जाता है। तो लोगों को कुपोषण के प्रति जागरूक करने के लिए हर साल एक सितंबर से सात सितंबर तक राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया जाता है। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह सामान्य रूप से लोगों को आवश्यक संतुलित आहार का सेवन करने के लिए प्रेरित करता है। किस राज्य के चाकुआ चावल का हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया? तो यह है असम राज्य, ठीक है। तो असम के चोकुआ चावल, जिसे मैजिक राइस के रूप में जाना जाता है, को हाल ही में प्रतिष्ठित भौगोलिक संकेतक जीआई टैग से सम्मानित किया गया, जो इसकी असाधारण विशेषताओं और विरासत की मान्यता है। भारत के कुछ किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को Singapore international mediation centre mediation centre के इंटरनेशनल मीडिएटर पैनल का सदस्य नियुक्त किया गया है? तो ये है एन वी रमन्ना, ठीक है। तो एन वी रमन्ना को, तो पूर्व मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना को सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थ पैनल के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया और एस I M C के अध्यक्ष जॉर्ज लिम ने सिंगापुर में एन वी रमन्ना को नियुक्ति पद प्रदान किया। किस देश के द्वारा पहले वैश्विक एआई शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी की जाएगी? तो यह देश है भारत। भारत वैश्विक एआई शिखर सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण की मेजबानी करेगा और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा 14 से 15 अक्टूबर के दौरान इस सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। तो इस सम्मेलन में एआई कंपनियां मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनियां, शोधकर्ता, स्टार्टअप तथा निवेशक शामिल होंगे। तो ठीक, तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वित्त आयोग विकास परिषद एफआईडीसी के अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये है उमेश रेवांकर, उमेश रेवांकर को। तो श्री राम फाइनेंस के कार्यकारी उपाध्यक्ष उमेश रेवांकर को वित्त आयोग विकास परिषद का अध्यक्ष नियुक्त किया गया और वे इस पद पर अगले दो साल तक कार्यरत रहेंगे।
किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के भद्रवाह राजमा और रामबन सुलाई शहद को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये है जम्मू और कश्मीर। जम्मू कश्मीर के डोडा जिले के भद्रवाह राजमा और रामबन सुलाई शहद को जीआई टैग प्रदान किया गया है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। तो DAILY CURRENT AFFAIR की सीरीज के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।